अगर मैं आपसे यह कहूं कि आपको बताना है कि इसके अंदर कितने triangles हैं वह भी सिर्फ और सिर्फ 5 सेगिंड के अंदर तो आप बता सकते हैं अगर नहीं तो आपको मैं आपकी इस वीडियों बताता हूं कि आप किस तरह से इसको बता सकते हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा जल्दी यह बहुत ही असान ट्रिक्स हैं अगर आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे तो आपको समझ आजएगा कि आप किसी भी ट्रैंगल्स में कितने भी ट्रैंगल्स हों आप उनको चुटकियों में मतलब कि सेकेंडों में कैसे निकाल सकते हैं चलिए देखते हैं इसको आगे ट्रैंगल्स अब देख लीजिए यह अतकरिती है इसके अंदर invariंगल्स हैं अगर आप इसमें देखेंगे तो आपको समझ हैगा कि इसके अंदर अगर आप ऐसे पहचानते हैं तो आप तीन ट्रेंगल्स बता सकते हैं ओके बट अगर इसमें से थोड़ी ज्यादा डिफिकल्ट आजा देंगी तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा चलिए मैं आपको शॉल्यूशन बताता हूं कि यह कैसे होता है देखिए इसमें कितने ट्रेंगल्स हैं एक एंड दो बस अंदर त्री ट्रेंगल्स से जादा नहीं मिलेंगे आपको शर्त के साथ ऐसे ही अगला कोश्चन अगले कोश्चन में थोड़ा सा क्रिटिकल हो जाता है यहां पर आपको निकालने में थोड़ी प्रॉब्लम होगी अगर आप इस तरह के लाजिक को देखेंगे यह लाजिक आपको सिंपल तरीके से दिख रहे हैं सर्फ उनको गिन लीजिए जैसे वन टू थ्री इसके आगे आपको नहीं गिनना आफटर अपको करना क्या है आपको करना है इन सभी को प्लस इन सब को प्लस करने के बाद आपको मिलेगा शिक्स देखिए वन प्लस टू इस इकोल लेंगे अगर आपको देखना है कैसे तो आपको बताता हूँ एक तो तीन चार पांच छे और एक ये वाला साथ ये नहीं होगा सिर्फ छे ही हैं ओके क्योंकि ये वाला हमने फर्श टाइम में गिन लिया था वन तो तो आपको समझ आया होगा कि इसके उंदर सिक्स ही ट्रैंगल से ज्यादा नहीं अब थोड़ा सा और क्रिटिकल करके दिखाता हूँ आपको ये आती है नियो आकरिती इस आकरिती में आप देखिए इसमें तो आपको गिनना बहुत ही परिशानी होगी ठीक अगर आप इस लॉजिक से गिनेंगे तो आपको करना क्या है इसमें भी वही मैथर्ड यूज करना है वन टू थ्री फोर अफ्टर आप क्या करेंगे इन सभी को प्लस कर देंगे वन प्लस टू प्लस थ्री प्लस फोर इस इक्वल टू टू टैन एंड टैन से ज्यादा इसमें ट्रैंगल्स आपको नहीं मिलेंगे यकीन नहीं है तो आप इसको एक बार खुद भी चेक कर सकते हैं पर यह बहुत ज्यादा टाइम लेगा अगर आप इस तरीके से यूज करेंगे तो आप सेकेंड्स में दिखास बता सकते हैं कि इसके इंदर कित inis समय नहीं होगी कि तो इसमें क्या है इसी फिरेशे रफ्ले फिर फेस्ट पको इल्गरे.- मैंने यहां पर से पहले इन सब को प्लस कर लिजिए ऐस्ट एंस अब को प्लस कर लिजिए तो 10 एंड समय श्टीज बार जैस इइवस्व बास तो एपर 20 इन को भी असानी से बहुत ही सेकेंडों में आप बदा सकते हैं कि इसके अंदर कितने ट्रैंगल से 20 से ज्यादा इसमें नहीं मिलेंगे और यहीं इसका लॉजिक है इसलिए एससी में आपको यह बहुत ही जल्दी तरीके से सॉल्व करना होता है तो इसी ही हम आते हैं अब नेक्स्ट थ पहले 123456789 ओके यह नाइन है ओके तो अब हम क्या करेंगे यहां पर भी आगर गे वन टू वन टू तोध्री फॉर फाईव सिक्स इस तरह से गिनेंगे और इसके बाद हम इन सब को प्लस कर देंगे तो यह आता है 45 अफ्टर जैट हम इन दोनों को प्लस करेंगे यह आता है 3 और अब इसके बाद हम इन सब को plus कर देंगे इसके बाद plus करने के बाद आता है 21 तो अब हम इन 3 को plus करेंगे यह जो आया है आपको orange color में दिख रहा है डा light brown वो 위에 तो इन सब को हम plus करेंगे इन सबको plus करने के बाद आता है 69 तो इसके अंदर 69 9 triangle से जादा नहीं होगा after that थोड़ा सा और difficult नहीं है यह बहुत ही easy है अब आप इसमें second नों में बता सकते हैं कि इसके अंदर कितने triangles होंगे तो सही आपने बताया इसके अंदर 9 triangles है कैसे 1 2 1 2 1 2 1 plus 2 is equal to 3 1 plus 2 is equal to 3 1 plus is equal to 3 1 plus 2 is equal to 3 and after that 3 3 3 ok तो इस तरह से हमें इसको करना है और यह जो answer आता है रता है 9 तो इस तरह से आप इसको कर सकते हैं तो आशा है आप हमारी वीडियो में कुछ नया सीखे होंगे अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करें शेयर करें और ग्यान नीथी चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन को जरूर दवाएं ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आपको मिल सके अगर इस वीडियो से रिलेटेड आपके मन मुई कोई प्रश्ण हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछे धन्यवाद